दोस्तों, आपने battery ब्लास्ट होने के इंसिडेंट कई बार सुने होंगे। इवन दो आपने अपने आसपास ये भी देखा होगा कि कई लोगों के स्मार्टफोन की battery अचानक से फूल जाती है। कई बार कई लोगों की battery charge ही नहीं होती या फिर चार्ज करने के बाद जल्दी ड्रेन हो जाती है। तो आखिर ये कैसा होता है? क्या mobile phone को ओवरचार्ज करने की वजह से ये होता है या फिर हम कई बार अपना mobile रात भर चार्ज करने के लिए छोड़ देते हैं, इसके वजह से ये होता है, या फिर समय समय पे हमारी battery पूरी तरीके से हम ड्रेन होने देते हैं उसकी वजह से ये होता है, या फिर battery 100% चार्ज होने से ये होता है? आपके इन्हीं सारे सवालों के जवाब मैं आज इस वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आपको अपने स्मार्टफोन की battery लाइफ बढ़ाने में मदद होगी। बस आप ये वीडियो आगे देखते रहिए, लाइक और शेयर करते हुए। देखिए दोस्तों, कई लोगों की यह धारणा होती है कि हमारी battery ब्लास्ट होने के पीछे या फिर उसके खराब होने के पीछे एक ही वजह होती है, फोन को ओवरचार्ज करना या फिर 100% चार्ज करना। तो क्या ऐसा होता है? तो इसका सीधा सा आंसर है दोस्तों, बिल्कुल नहीं। अगर आप अपने फोन को ओवरचार्ज करते हो या फिर 100% चार्ज भी करते हो तो आपके स्मार्टफोन के battery में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। अब आप लोग ये कहोगे कि नहीं भाई, आप झूठ बोल रहे हो, मेरे कई स्मार्टफोन की battery खराब हो गई, वो फूल गई या फिर ब्लास्ट हो गई mobile phone को ओवरचार्ज करने की वजह से। और जब आपने वो mobile phone service centre वालों के पास लेकर गए तो सर्विस सेंटर वालों ने भी आपको यही कहा कि आपके स्मार्टफोन की battery ओवरचार्ज करने की वजह से या फिर 100% चार्ज करने की वजह से फूल गई या फिर ब्लास्ट हो गई। तो दोस्तों यहां पे आप लोग बिल्कुल सही हो, ये होता था, पर कब? पुराने स्मार्टफोन में 2015 के पहले जो भी स्मार्टफोन्स आते थे उनमें ये होता था। उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन यही होता था कि पुराने स्मार्टफोन के अंदर रिमूवेबल battery आती थी। जी हां, कई बार हम हमारे बैटरीज को फोन के अंदर से बाहर निकालते थे, उसके वजह से वो battery खराब हो जाती थी। और पुराने स्मार्टफोन के अंदर कंपनियों की तरफ से battery के लिए कोई खास प्रोटेक्शन सॉफ्टवेयर या फिर कैलिब्रेशन टाइप प्रोवाइड नहीं किया जाता था। इसी के वजह से आपके स्मार्टफोन की battery उस समय ब्लास्ट हो जाती थी या फिर फूल जाती थी। यही एक रीजन था। अब दोस्तों आजकल तो ये होता नहीं है, क्योंकि आजकल के जमाने में जो भी स्मार्टफोन आ रहे हैं वो टोटल battery प्रोटेक्शन के साथ आता है और नॉन रिमूवेबल battery उन स्मार्टफोन के साथ आती है। अब इसके वजह से क्या होता है, कंपनियों की तरफ से स्पेशल battery प्रोटेक्शन उन बैटरीज के लिए प्रोवाइड किया जाता है और हाँ, battery कैलिब्रेशन सॉफ्टवेयर के साथ ये बैटरीज हमारे स्मार्टफोन के अंदर डाली जाती है। अब सवाल यह बनता है कि आखिर ये battery कैलिब्रेशन होता क्या है। देखिए दोस्तों, आजकल जो स्मार्टफोन आते हैं उनके अंदर एक स्पेशल टाइप का सॉफ्टवेयर ऑलरेडी कंपनियों की तरफ से अपने mobile phone के अंदर इंस्टॉल किया होता है और वो battery को कैलिब्रेट करने में मदद करता है। अब battery को कैलिब्रेट करने में मदद करता है मतलब क्या होता है, कैलिब्रेशन के प्रोसेस के थ्रू हमेशा ये सॉफ्टवेयर आपकी battery की लाइफ बढ़ाने की कोशिश करता है। कैसे? अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये कैसे होता है। देखिए दोस्तों, जब भी हम हमारे फोन को 100% चार्ज करते हैं, 100% फोन हमारा चार्ज होने के बाद उसकी Charging अपने आप ही रुक जाती है। जी हां, आजकल के फोन के अंदर ये स्मार्ट टेक्नोलॉजी अवेलेबल होती है, इसीलिए आप अगर अपने फोन को रात भर भी चार्ज करने के लिए छोड़ देते हो तो भी एक बार जब 100% हमारी battery चार्ज हो जाती है, अपने आप ही उसके अंदर पावर भेजना मोबाइल का सॉफ्टवेयर बंद कर देता है। अब यहां पे एक और सवाल आपके मन में आएगा कि मैं ये कह रहा हूं कि एक बार हमारी फोन की battery चार्ज होने के बाद, 100% चार्ज होने के बाद हमारे battery को मोबाइल का सॉफ्टवेयर पावर प्रोवाइड करना बंद कर देता है, तो फिर ऐसे में हमारे फोन की battery ड्रेन तो होनी चाहिए, क्योंकि अब मोबाइल के सॉफ्टवेयर ने हमारी battery को पावर देना बंद कर दिया है, तो हमारी फोन की battery डेफिनेटली ड्रेन होना चालू होना चाहिए। तो हाँ दोस्तों, बिल्कुल ये होना चाहिए और ये होता भी है। पर अगर ऐसा होता है, हमारी फोन की battery ड्रेन होती है, फिर भी हम जब सुबह उठते हैं तब हमें हमारे फोन की battery 100% चार्ज कैसे मिलते हैं? वो तो ड्रेन होना शुरू हो चुकी होगी, तो 1% 2% battery लॉस तो हमें सुबह दिखना ही चाहिए, क्योंकि battery को पावर देना मोबाइल के सॉफ्टवेयर ने बंद कर दिया है। यह सवाल आपका यहां पे बिल्कुल बनता है, पर दोस्तों इसका सिंपल सा आंसर है, जब भी आपका मोबाइल 100% चार्ज हो जाता है तो आपके battery को पावर देना सॉफ्टवेयर बंद तो कर देता है, पर जैसे ही आपके फोन की battery 1% लो हो जाते है या फिर थोड़ी सी भी लो हो जाते है, वैसे ही फिर से आपके battery को पावर देना आपके मोबाइल का सॉफ्टवेयर शुरू कर देता है। इसीलिए वो 100% फुल battery चार्ज हमेशा मेंटेन रहता है जब भी आपका एडाप्टर आपके फोन के साथ कनेक्ट रहता है। यही सिंपल सा आंसर है। तो दोस्तों अब बिल्कुल भी घबराइए मत, अगर आप रात भर अपने mobile फोन को चार्ज करने के लिए लगाते हो तो आपके फोन में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, या फिर 100% चार्ज करने के बाद भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। पर हमारा सवाल तो यहां पे बरकरार है कि आखिरकार मोबाइल की battery क्यों ब्लास्ट हो जाती है या फिर मोबाइल की battery क्यों खराब हो जाती है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, इसके अंदर मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है। जी हां, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की वजह से या फिर आपकी battery के अंदर कोई प्रॉब्लम आने की वजह से या फिर आपके फोन के मदरबोर्ड के अंदर कुछ प्रॉब्लम आने की वजह से ही आपके फोन के बैटरीज के अंदर प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। overheating करना भी battery उसी के वजह से शुरू करती है। अगर ये सारे प्रॉब्लम्स आपको अपने फोन के अंदर दिखाई देते हैं तो जल्द से जल्द आपको अपने फोन को सर्विस सेंटर वालों के पास दिखाना चाहिए, वो आपका फोन ठीक करके दे देंगे। तो यहां पे अब आपको डरने की जरूरत नहीं है, बिंदास अपने mobile फोन को चार्ज करने के लिए लगाना है। अगर आपके फोन में कोई दिक्कत नहीं है तो आपके battery को भी कोई प्रॉब्लम यहां पे नहीं होने वाले। बाकी आपके mobile फोन battery के बारे में कोई भी सवाल हो तो नीचे मुझे कमेंट में जरूर पूछे, मैं हर कमेंट का रिप्लाई देता हूं। और अगर आप TechBuro के ऊपर नए हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं हमेशा TechBuro के ऊपर आपके लिए लेकर आता रहता हूं। वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज लाइक शेयर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।